चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का World Affairs चैनल पर। स्टार्ट करते हैं अपने आज के करंट अफेयर डेली बेसिस पर। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं point organisation special day, MCQ day, news of the day and PYQs। आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें aman sir wifistudy, थोड़ा आपको इस वीडियो का कंटेंट मिल सके। चलिए आज का पहला सवाल, राष्ट्रपति मुर्मू जी के द्वारा हाल फिलहाल में नेशनल अवार्ड्स कितने टीचर्स जो हैं उन्हें दिए गए हैं न्यू दिल्ली में? तो आंसर है इस क्वेश्चन का 46। तो अभी हमारे भारत में जो है टीचर्स डे जो ऑब्जर्व किया गया उसी में जो है NAT award, national awards to teacher जो है 2022 जो है प्रेजेंट किए गए। ये जो है पर्टिकुलरली विज्ञान भवन लोकेशन जो दिल्ली में है वहाँ पे ये प्रेजेंट किए गए थे। इस पूरे अवार्ड में जो है एक सर्टिफिकेट मिलता है मेरिट का, उसके अलावा कैश प्राइस मिलता है 50,000 रुपीज़ का, उसके अलावा सिल्वर मेडल भी जो है दिया जाता है। उसके अलावा जो है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा भी एड्रेस किया गया सभी टीचर्स को। Let's see the next question. Defence minister ने हाल फिलहाल में कहाँ कौन से देश के जो है विजिट पे गए हुए हैं? 5 सितंबर से 5 दिन का विजिट है, तो एक लंबा विजिट है। तो यहाँ मंगोलिया और जापान, ये दो देशों का विजिट है, मंगोलिया और जापान। डिफेंस मिनिस्टर 5 दिन के विजिट पे हैं। तो यहाँ पर इंडिया डिफेंस कॉरपोरेशन और स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप पे फोकस करेगा दोनों देशों में। अगर देखा जाए तो मंगोलिया के साथ इंडिया का जो है बहुत ज़्यादा इंगेजमेंट है डिफेंस को लेके, मिलिट्री टू मिलिट्री एक्सचेंज होगा, हाई लेवल विजिट है ये, कैपेसिटी बिल्डिंग पे फोकस किया जाएगा। तो हमारा जो बायलैटरल जो टॉक्स है मंगोलिया काउंटर पार्ट, जो जैसे हमारे इंडिया से हमारे राजनाथ सिंह जी गए हैं तो काउंटर पार्ट लेफ्टिनेंट जो जनरल है शेख बयार जो है, इनके साथ डिस्कशन हुआ है। तो important discussion. Let's see the next question. देखिए बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना जी हमारे भारत के विजिट पे हैं 4 दिन के लिए। कब से ये विजिट स्टार्ट हुआ है? तो ये विजिट कल से ही स्टार्ट हुआ है। तो ये एक इम्पोर्टेंट विजिट रहेगा इंडिया और बांग्लादेश के जो बूस्टअप कॉरपोरेशन बूस्टअप जो है सबसे इम्पोर्टेंट है डिफेंस, फिर ट्रेड और फिर रिवर। जैसे अभी जो डिस्कशन है पॉसिबल है कि कुछ एग्रीमेंट जो है साइन किए जाएंगे for the sharing Kushiyara rivers. तो ये कुशियारा रिवर जो है इसके ऊपर जो है कुछ एग्रीमेंट साइन किए जाएंगे। दोनों देश के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनका डिस्कशन होने है। जो विजिट है ये 5 सितंबर से लेकर 8 सितंबर के बीच में है, जिसमें हमारे भारत के राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों से जो है डिस्कशन करेंगे। उसके अलावा इनका जो पहला विजिट है, लोकेशन जो है अजमेर राजस्थान में रहा, जो दरगाह है फेमस सूफी दरगाह मोहम्मदीन चिश्ती की, वहाँ पे। Let's see the next question. INS Satpura ने हाल फिलहाल में कौन से देश में विजिट किया for to strengthen the friendship and cooperation? तो ये विजिट जो है फिजी में रहा है। तो इंडिया का वॉरशिप है आईएनएस सतपुरा, जिसका विजिट सूवा फिजी में रहा है, जहाँ पे ऑपरेशनल डिप्लॉयमेंट इनका पैसिफिक ओशन में है और जहाँ पे यहाँ जो है फ्रेंडशिप और कॉरपोरेशन के ऊपर जो है डिस्कस होगा, जिसमें आईएनएस जो सतपुरा है उसे एज अ जो है विजिटिंग जो है लोकेशन वहाँ पे रखा गया सो that कि पीपल टू पीपल कनेक्ट जो है वो इंक्रीज़ हो सके, है ना। तो यहाँ पे एक योगा का जो है आयोजन भी किया गया था, योगा का भी आयोजन किया गया था। कमांडिंग ऑफिसर जो है इस पूरे क्रू के जो आईएनएस सतपुरा को होल्ड कर रहे हैं उनके द्वारा जो है जो वहाँ फिजी में जो नेशनल वॉर मेमोरियल है वहाँ पे भी जो है विजिट किया गया, जहाँ पे मेरिटर्स सोल्जर एमेरिटस का। Let's see the next question. External affair minister S Jaishankar ji ने हाल फिलहाल में डिस्कस किया है जेसीपीओए कौन से देश के काउंटर पार्ट से, तो आंसर इस क्वेश्चन का कि ईरान के साथ। तो जेसीपीओए क्या है, तो पहला ये ध्यान रखिएगा joint comprehensive plan of action है। तो ये टेलीफोनिक जो है कन्वर्जन था जिसमें हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर ने ईरान के जो हुसैन अमीर हैं जो कि एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर ही हैं उनके साथ बायलैटरल कॉरपोरेशन भी डिस्कस किया। बाकी देखिए आप सभी जानते हैं कि जो ईरान का मुद्दा है पूरी दुनिया के साथ, यूरोप के साथ, यूएसए के साथ, वो न्यूक्लियर डील का है, तो उस पर भी थोड़ी बहुत चर्चा जो है की गई है। देखिए ईरान एक इम्पोर्टेंट कंट्री है हमारे इंडिया के लिए। अगर साउथ ईस्ट एशिया और सेंट्रल एशिया की बात करें तो गल्फ रीजन में भी ईरान जो है इंडिया के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ये डिस्कशन भी ज़रूरी था। Let's see the next question. Indian army chief जो है हाल फिलहाल में चार दिन के विजिट में है, कौन से देश में, तो नेपाल में इनका विजिट है। ये as a army chief first time जो है विजिट कर रहे हैं, तो इम्पोर्टेंट है। और यहाँ पे जब ये विजिट कर रहे हैं तो नेपाल के प्रेसिडेंट जो हैं विद्या देवी भंडारी जी और उसके अलावा नेपाल के प्राइम मिनिस्टर शेर बहादुर और chief of army staff Nepal के जो हैं जनरल प्रभु राम शर्मा, इन तीनों से जो है इनका डिस्कशन रहने वाला है। डेफिनेटली इंडिया और नेपाल के बीच में बायलैटरल डिफेंस टाई जो है इंपॉर्टेंट है, म्यूचुअल इंटरेस्ट है दोनों देशों का, तो चार दिन का ये विजिट रहने वाला है। Let's see the next question. बहुत important question, 68 edition Nehru trophy boat race का हाल फिलहाल में जो है पुनमादा लेक में हुआ, ये कौन सी स्टेट में है? तो आंसर है इस क्वेश्चन का केरला। ये क्याल लेक्स होती हैं, तो इससे पहले जो है दो बार दो साल जो है ये नहीं हो पाया event annual Nehru boat race का, लेकिन अब ये जो है बोट रेस जो है हुआ। तो इसमें जो विनर विनिंग स्नेक बोट था उसका नाम है महाविद्या कहती, जो कि खुद जो है लेफ्टिनेंट गवर्नर गवर्नर जो एडमिरल हैं डी के जोशी अंडमान निकोबार के, उनके द्वारा जो है फ्लैग ऑफ किया गया था। यही चीफ गेस्ट भी थे इस इवेंट के। तो देखिए ये हमारे भारत के फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर नेहरू जी के नाम पर रखा गया। सिक्सटी एट्थ एडिशन ये हुआ था और इसे इनोग्रेट जो है केरला के फाइनेंस मिनिस्टर के एन बालगोपाल ने भी किया था और चीफ गेस्ट इसके जो है डी के जोशी थे। तो ये दो सवाल आपको मिल सकते हैं। चाइना और कौन से देश में जो है टाइफून जो है तूफान आया तो उसकी वजह से बहुत सारी दिक्कतें आई हैं चाइना और जापान और भी बहुत सारे देश हैं। जैसे चाइना का जो लोकेशन है बेसिकली ईस्टर्न चाइना में जो है ये जो है आया, तो जापान और चाइना जैसे लोकेशंस में जो है टाइफून के आने की वजह से बहुत सारी चीज़ें कैंसिल की गई, जैसे सर्विसेज, कुछ फ़्लाइट सर्विसेज जो है ये सब जो है कैंसिल कर दिया गया। तो ये इसकी जो स्पीड बताई जा रही है ये 175 किलोमीटर पर आवर की स्पीड बताई जा रही है बाय द हांगकांग ऑब्जर्वेटरी। तो उसके अलावा बहुत सारे पुलिस ऑफिसर्स भी डिप्लॉय किए गए हैं सो डैट कि किसी भी डेंजरस जहाँ पे भी ये टाइफून आने के चांसेस रहे वहाँ पे जो है सर्विसेज मिल पाएँ ढंग से। तो let's see the next question. Former chairman Tata and Sons Cyrus Mistry जो है इनका हाल फिलहाल में निधन हुआ रोड एक्सीडेंट में, कहाँ पे? तो आंसर है महाराष्ट्र। तो देखिए एक प्रसिद्ध नाम था, ठीक है, फॉर्मर चेयरमैन भी रह चुके हैं टाटा सन्स के साइरस मिस्त्री। तो इनका 54 की एज में निधन हुआ है। महाराष्ट्र के बालाघाट डिस्ट्रिक्ट में की लोकेशन में इनका जो है रोड एक्सीडेंट हुआ। इनका जो कार है मर्सिडीज़ वो डिवाइडर से टकराया और उसकी वजह से जो है इनकी मृत्यु हुई। इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है, ठीक है, बहुत सारे टाटास के अंडर जो कंस्ट्रक्शन जैसे सेपोर्जी कंस्ट्रक्शन, एबले कंस्ट्रक्शन जो है, इन सब में इनका जो है बहुत बड़ा योगदान रहा है। Let's see the next quick point. हाल फिलहाल में 5.62 लाख डिफेंस पेंशनर जो हैं ये स्पर्श के अंतर्गत आए हैं अगस्त में, तो एक बड़ा अचीवमेंट है। उसके अलावा रिसेंटली इसरो ने न्यू आईएडी टेक जो है लॉन्च किया है, किसके लिए? मार्स और वीनस के मिशन के लिए। और उसके अलावा जो है इंडिया ने अपने दो पोर्ट जो हैं ग्रांट किए हैं कि वहाँ पे जो नेपाल है अपनी सर्विसेज दे ले सकते हैं, नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी के अंतर्गत एक्सेस कर सकते हैं इस पोर्ट को। तो कल एक सवाल पूछा गया खारदंग मोनेस्ट्री का, तो आंसर श्रेयास के द्वारा बिल्कुल सही दिया, आंसर हिमाचल प्रदेश। और आज का सवाल जादूगोड़ा जो माइंस है बेसिकली ये जादूगोड़ा जो है किसके लिए फेमस है, तो आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताएं। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें और रिपोर्ट एंड विन का ऑप्शन देखिए आप अभी बेनिफिट ले सकते हैं। एक बैच लॉन्च हो रहा है बहुत बेहतरीन, छः तारीख यानी कि आज ही, तो आप लाइव अमन कोर्स से उसमें अनलिमिटेड एक्सेस ले सकते हैं। कोई भी अगर आपका कोर्स है, जिस भी तरीके से कोर्स में आप जुड़ना चाहते हैं, तो आप एकदम से लाइव अमन कोड पे एक्सेस लेके जो है एक ह्यूज डिस्काउंट ले पाएंगे और अनलिमिटेड एक्सेस ले पाएंगे। तो ऐसी अपॉर्चुनिटी मिस मत करना जो आपको आज मिल रही है लाइव अमन कोड से। तो प्रोसीड टू पे करें जिससे आपकी फ़ीस जो है सबसे कम हो सके। यूटिलाइज इट। बाकी सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks a lot for watching.